दोस्तों, जब भी हम लोग सीसीटीवी कैमरे का इंस्टॉलेशन करते हैं या फिर हम लोग करवाते हैं तो एक जो चीज़ है वो दिमाग में अक्सर आती है, चाहे वो हमारा क्लाइंट हो चाहे हम लोग खुद हो, कि वहां पर किस तरह की डिस्प्ले होनी चाहिए, कौन से मॉनिटर्स होने चाहिए, LED लगाऊं, Monitor लगाऊं, बड़ी साइज का लगाऊं, छोटी साइज का लगाऊं, बहुत सारे डाउट्स होते हैं। तो इस वीडियो के अंदर हम ये सभी डाउट्स क्लियर करेंगे कि आपके सिस्टम के लिए कौन सी LED या फिर Monitor बेस्ट होगा। तो दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Jain, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube channel Bharat Jain पर। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जाके यार चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि इस चैनल के अंदर हम लोग बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी से रिलेटेड, सीसीटीवी से रिलेटेड बहुत सारे इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, कई बार हम लोगों को ऐसा लगता है कि जब हम लोग अगर LED Monitor का कोई बड़ा डिस्प्ले लगाएंगे, ब्रांडेड लगाएंगे, तो आपको जो कैमरा का जो रिजल्ट है वो काफ़ी बेटर निकल कर आएगा। आप लोगों की इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं कि यहां पर इससे कोई सरोकार नहीं है कि आप अगर डिस्प्ले अच्छा लगाएंगे तो रिजल्ट अच्छा होगा। देखिए, जब भी हम लोग कोई भी फुटेज को देखते हैं वो सब रिकॉर्ड किसमें हो रही है, आपने कितनी भी अच्छी क्वालिटी का कैमरा लगाया वो रिकॉर्ड हो रही है आपके उस हार्ड ड्राइव के अंदर, उस डीवीआर में या फिर एनवीआर में, राइट। अगर आप उसको लाइव देख रहे हैं तो आपके डिस्प्ले पे देख रहे हैं, वो चाहे आप नॉर्मल डिस्प्ले लो चाहे आप हेवी वाला डिस्प्ले लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो जो फुटेज है जब आप बैकअप निकाल के किसी में भी डालेंगे तो जैसी उस डिस्प्ले की क्वालिटी होगी उसके अकॉर्डिंग आपको दिखाई देगा। कई लोगों के दिमाग में ये भी मीथ है कि अगर हम लोग 4K वाला ओलेड जो डिस्प्ले लेंगे तो उसमें और ज़्यादा अच्छा क्लियर हो जाएगा। दोस्तों, आप लोगों को ये भी बता दूं कि इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगर आपका जो डीवीआर या एनवीआर है वो अगर एचडी को, एफएचडी जो फुल एचडी रिजोल्यूशन है, अगर उसी को सपोर्ट करता है तो आपके लिए जो फुल एचडी जो डिस्प्ले मॉनिटर्स होते हैं या फिर फुल एचडी tv होती है वो आपके लिए सफिशिएंट है। वहां पर आप 4K लगाकर कोई आउटपुट 4K नहीं कर पाओगे, बशर्ते कि आपका अगर डीवीआर या फिर एनवीआर 4K output देता है तो फिर अगर वहां पर आप 4K Monitor या फिर 4K आपका LED tv लगाते हैं तो आपको रिजल्ट में कुछ वेरिएशन दिखाई देंगे। तो आप ये मिथ दिमाग से निकाल दीजिए कि डिस्प्ले से आपकी क्लियरिटी बढ़ेगी। अब यहां पर पॉइंट की बात करते हैं कि सबसे पहला पॉइंट ऐसा कौन सा है कि जहां पर हम लोग इस बारे में बात कर पाए कि आपके लिए Monitor बढ़िया होगा या फिर आपके लिए LED tv बढ़िया होगी। तो सबसे पहले बजट, सबसे मेन कंसर्न किसी भी चीज को जब हम खरीदते हैं तो सबसे पहले दिमाग में एक ही चीज आती है कि हमारा बजट कितना है। अगर आपका बजट यहां पर डाउन है, आप बहुत ज्यादा खर्च नहीं करना चाहते, जैसा मैंने आपको बताया फर्क कुछ नहीं पड़ता है, राइट। अगर आपका बजट डाउन है तो आप यहां पर LED Monitor के साथ में जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि LED Monitor आपको चार पांच हजार रुपए से शुरू होकर सात आठ हजार रुपए में एक अच्छी क्वालिटी का ब्रांडेड यहां पर LED Monitor आपको मिल जाएगा। दूसरी चीज, अगर आपका यहां पर बजट अच्छा है तो आप यहां पर LED tv के साथ में जा सकते हैं, क्योंकि LED जो tv है अगर आप ब्रांडेड में जाएंगे तो आपको दस बारह हजार रुपए से 32 इंच का LED tv शुरू होगा।
मैं आपको असेंबल tv के लिए सजेशन नहीं दूंगा क्योंकि उसके अंदर जो रिजल्ट्स हैं वो इतने अच्छे देखने के लिए नहीं मिलते हैं। एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर ब्रीफ में बता दूं ओवरऑल इसी पॉइंट के अंदर कि LED Monitor जो हम लोग रेगुलर यूज करते हैं वो 10 से 12 घंटे के लाइफ स्पैन के लिए बना है। मतलब कि अगर उनकी जो वारंटी है 3 साल की है और उसके अंदर जो कंडीशंस हैं, क्योंकि LED होती है आवर्स के ऊपर ऊपर चलती है, तो ये लोग पर डे का करीबन 10 घंटे के आसपास का कैलकुलेशन करके आपको बताते हैं कि ये इतने घंटे चलेगी। तो ये जो है वो रेगुलर LED Monitor है। इसी तरह से tv में भी आप जो रेगुलर tv देखते हो वो 7-8 घंटे 10 घंटे के हिसाब से ही डिजाइन किए गए हैं कि आप पर डे उसको इतना ही चलाओ। इसके बाद में उसका जो कैलकुलेशन है, उसकी जो लाइफ स्पान है वो कैलकुलेट होता है। अगर आप इसको 24 घंटे 365 दिन बिना उसको शटडाउन किए हुए अगर चलाना चाहते हैं तो आपको कमर्शियल Monitor या फिर कमर्शियल LED tv display की तरफ जाना चाहिए। ये मेरा आपको पर्सनली जो सजेशन है वो है, क्योंकि आप अगर वो 24 घंटे वाला लगाएंगे तो उसका जो लाइफ स्पान होगा वो काफी बढ़िया होगा। अब वापस से आते हैं हमारे टॉपिक के ऊपर। जो दूसरा हमारा यहाँ पर जो कंसर्न है वो ये है कि आपके पास में स्पेस कौन सा है। भले आपके पास में बजट कितना भी हो, इसका मतलब ये नहीं है कि आप बढ़िया वाली चीज ले लेंगे, लेकिन यहाँ पर आप कौन सी स्पेस पर, कौन सी जगह पर लगाना चाहते हैं उसके ऊपर भी डिपेंड करेगा कि आपको LED tv लेना है या फिर Monitor लेना है। कई लोग जो ऑफिस में बैठते हैं हमारी तरह और ऑफिस पर अपनी डेस्क के ऊपर लगाना चाहते हैं, जिनका हम जहां पर बैठे हैं वहां से वहां से LED का जो डिस्टेंस है वो 3 या 4 फीट का है। तो दोस्तों बट ऑब्वियस है आपको वहां पर छोटी साइज का Monitor लेंगे, वो आपकी हेल्थ के लिए, आपकी आंखों के लिए काफी अच्छा होगा और उसमें आपका सब काम भी हो जाएगा। वहां पर आपको tv में खर्चा करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप एक बड़ी सी ऑफिस में बैठे हैं जहां पर आप मेंटेन कर सकते हैं जो डिस्टेंस है, यानी कि मैं जहां पर बैठा हूं वहां से लेकर 10-12 फीट का अगर डिस्टेंस मेंटेन करते हैं तो आप यहां पर LED tv के साथ में जा सकते हैं, जो 32 इंच की या फिर 43 इंच की आप LED tv ले सकते हैं। स्पेस का बहुत बड़ा रोल है यहाँ पर। आप बिल्कुल कतई ये मत समझिएगा कि नहीं आपके पास बजट है तो आप LED ले लेंगे, क्योंकि अगर LED tv अगर आप आपके पास में रखेंगे तो आपको जो क्लियरिटी है, जो रिजोल्यूशन है वो पिक्सेलेट होकर मिलेगा, क्योंकि बट ऑब्वियस है यहाँ पर जो चीज़ें होती है Monitor के अंदर वो अलग होती हैं, इनकी जो क्वालिटी है वो अलग होती है। डिटेल में जानने के लिए आप यूट्यूब और गूगल कर सकते हैं कि क्या स्पेशल है, मैं बहुत ज़्यादा टेक्निकल में नहीं जाऊंगा। दोस्तों तीसरी चीज़ आती है कि आपके पास में कैमरास कितने हैं, है ना। कि आपके पास में अगर समझ लीजिए कि 32 कैमरास लगाए हैं, 16 कैमरा लगाए हैं, या फिर आपने वहां पर लगाए हैं 64 कैमरास लगाए हैं, तो वहां पर आपको डिस्प्ले का साइज अगर बड़ा रहेगा तो आप उसके ऊपर वॉच रख पाएंगे, इसलिए आपको थोड़ा सा दूर भी लगाना चाहिए। वहां पर आपका Monitor भी काम कर जाएगा, लेकिन आपको पर्टिकुलरली एक एक बड़ा करके देखना पड़ेगा, तो वो थोड़ा सा एक रहता है मैटर। इस वजह से आप वहां पर LED tv में जा सकते हैं, LED Monitor में आपको नहीं जाना चाहिए। फोर्थ चीज जो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि अगर आपका जो डीवीआर है या फिर एनवीआर है वो अगर 4K को सपोर्ट करता है, अच्छे रिजोल्यूशन को सपोर्ट करता है, तो फिर आप यहाँ पर LED tv में जा सकते हैं, क्योंकि आपको वहां पर बहुत सारा ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे, उसके रिजोल्यूशन देखने के लिए मिलेंगे। यही चीज़ आपके Monitor के साथ में थोड़ा सा कम हो जाएगा। और दूसरी चीज़, अगर Monitor में अगर आप 4K देखेंगे तो उसकी जो कॉस्ट है वो आपकी काफ़ी बढ़ जाएगी, क्योंकि 24 इंच से ऊपर के जब भी आप Monitor बाय करेंगे वो प्रोफेशनल मॉनिटर्स होंगे, जो स्पेसिफिक जो एडिटर्स होते हैं या फिर जो ग्राफिक के ऊपर काम करते हैं या फिर जो गेमिंग के लिए डिजाइन होते हैं, वैसे यहाँ पर आपको Monitor देखने के लिए मिलेंगे जो काफ़ी कॉस्टली होंगे। तो ऐसी कंडीशन में आपका यहाँ पर LED tv लेना आपकी इंटेलिजेंस को दर्शाता है। पांचवी चीज कि आप वो जो display वो लगाना कहां पर चाहते हैं। ओके, जैसे कि अगर आप वो कंट्रोल रूम में लगाना चाहते हैं जहां पर बहुत सारे मल्टीपल display लगाए जाते हैं, तो वहां पर ऑब्वियसली है आपके Monitor वहां पर इतना सपोर्ट नहीं दे पाएगा। वहां पर आपको वीडियो वॉल, जैसे मैंने एक वीडियो बनाया था कि वीडियो वॉल क्या होती है, तो वीडियो वॉल के अंदर भी होता क्या है, एक्चुअली होते हैं ये सब display ही है, जो LED tv होती है वही एक तरह की होती है जो वीडियो वॉल के लिए स्पेसिफिक डिजाइन की गई है। तो आपको वहां पर LED tv के साथ में जाना चाहिए, वो आपके लिए काफी सही होगा। और स्पेशली उसके अंदर आपको कमर्शियल जो LED tv होती है उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ना कि Monitor पर। सो, दोस्तों ओवरऑल आपको एक चीज समझ में आ गई होगी यहाँ पर कि आपका बजट कितना है और आपकी रिक्वायरमेंट कैसी है, आपके पास में स्पेस क्या है, उसके अकॉर्डिंग आपके लिए क्या सही है, यानी कि LED Monitor या फिर LED tv. फर्क कुछ भी नहीं पड़ता है बहुत ज्यादा, बस आपकी कन्वीनियंस ही है। इवन अगर बहुत सारे लोग तो LED tv लगाते भी नहीं है, ना ही Monitor लगाते हैं, वो जस्ट एक बार कैमरा को कनेक्ट करते हैं और मोबाइल के ऊपर देखते रहते हैं, तो उनका भी काम होता ही है। तो अगर आपके पास में लिमिटेड बजट है तो मैं यहाँ पर जो सजेशन है वो ये देना चाहूंगा कि कैमरा में थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट ज़्यादा कर दे, एक दो कैमरा एक्स्ट्रा लगा लें, लेकिन display पर बहुत ज़्यादा खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए। छोटा सा वीडियो है, इंफॉर्मेटिव है, आप लोगों के लिए हेल्प लेने में काफ़ी कारगर साबित होगा कि आप LED Monitor लें या फिर LED tv लें। मुझे लगता है पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी नए वीडियो में इसी तरह की कोई नई जानकारी के साथ में। तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।